कहते हैं के सौ सुनार की और एक लुहार की पिछले सौ दिन से सरकारी और दर्बारी लोग कह रहे थे ये आंदोलन तो डीला पढ़ गया जी डीला पढ़ गया सौ सुनार की और आज जवाब दे दिया है एक लुहार की हाथ उठा के मेरे साथ बोलो आप सब लोग जवाब दिया है ना तो जरा हाथ उठा के बताओ जवाब दे दिया ये देख लो मीडिया के साथ यो ये देख लो दर्बारी और सरकारी लोगो जो कह रहे थे ये अंदोलन डीला पड़ गया अरे ये ग्राउंडी छोटा नहीं पड़ गया मुझे परपुर शहर छोटा पड़ गया इस्रेली के लिया आज तो अच्छा जोश की बात हो गई अब थोड़ी सी होश की बात कर लूँ भाई जब हम अपने अपने घर वापिस जाएंगे तो जो चार बात तो उंगली पे लेके जाएंगे ना जो बोलेंगे तो मैं आपके सामने पिछले पांच साल में अजय बिष्ट की इस योगी सरकार ने जो किसान के साथ उत्तर प्रदेश में किया है उसकी चार्ज शीट आपके सामने रखना चाहता हूँ पांच साल और पांच पाप इस सरकार के मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ अपनी हथेली खोल लो और उंगलियों पे गिनना शुरू कर दो भाई और बेहनो पहली उंगली सबसे छोटी उंगली पे पकड़ लो अपने हाथ कोल लो और अपनी उंगलियों पे गिनना शुरू कर दो पहला पाप इस सरकार का के इसने करज माफी के नाम पे ढौंग किया है उत्तर प्रदेश के किसान के साथ करज था करोडों किसानों का सरकार ने कहा हम 86 लाग का माफ करेंगे और घोशना कर दी के 86 लाग का माफ हो गया बाद में किसी ने RTI की और पता लगा उसमें से तो आदों का ना हुआ मतलब ये योगी नहीं ढौंगी है क्या बोलेंगे साथ योगी नहीं योगी नहीं नमबर एक अब दूसरी उंगली पकड़ लो भाई सरकार ने कहा किसान को फसल का दाम मिलेगा यहाँ गन्ये के किसान कितने हैं भाई अपना-पना हाथ खड़ा करियो गन्ये के किसान अब बताओ पिछले चार साल से सरकार ने गन्य का दाम बढ़ाया है के नहीं अरे अच्छे से हाथ उठा के बताओ बढ़ाया है के नहीं नहीं बढ़ाया अरे वो तो छोड़ दो पिछला बकाया दे दिया है के नहीं उत्तर प्रदेश में साथ हजार दो सो पिछानवे करोड रुपया पिछले सीजन का पड़ा है चार हजार आठ सो करोड रुपया उससे पहले का बकाया है हो गए बारा हजार करोड और बीजेपी ने कहा था के हम तो किसान को ब्याज भी दिलवाएंगे बकाया पे 7,800, 8,700 करोड रुपए का ब्याज बन गया 20,000 करोड रुपए से जादा तो ये सरकार किसानों के करज माफी करने की बजाए फसल के दाम की लूट कर रही है तो योगी नहीं लुटे रहा है योगी नहीं अरे जम के बोलो योगी नहीं योगी नहीं अब तीसरी बात पकड़ लिए भाई तीसरी उंगली उत्तर प्रदेश सरकार ने कहा था हम दाने दाने की खरीद करेंगे बोला था ना के भाई गेहूं की दाने दाने की खरीद होगी सारी फसलों की हम एक-एक दाना खरीद करेंगे पता है कितनी खरीद की गेहूं की 18% यानि की 6 बोरियों में से उत्तर प्रदेश में 6 बोरी गेहूं पैदा होता है तो सरकार ने 1 बोरी खरीद की है सरसों की 1 प्रतिशत 100 बोरी में से 1 बोरी और चने की जीरो, मूं की जीरो, मसूर की जीरो, सोयाबीन जीरो, मक्का जीरो ये सरकार खरीद नहीं करती, सिरफ जुमले बाज है योगी नहीं जुमले बाज है, योगी नहीं पीछे से आवाज नाई मेरे को भाई, योगी नहीं अब चौती उंगली पकड़ लीजिए मोदी सरकार ने कहा था कि हम फसल बीमा लेके आएंगे प्रधानमंत्री फसल बीमा सब किसानों का फसल बीमा हो जाएगा उत्तर प्रदेश में सन 2017 में जब योगी सरकार आई तब 72 लाख किसानों का बीमा था और आज कितने का है पिछले साल 72 लाख से बढ़ना था हो गया 72 का गटके 47 और इतने में क्या हुआ जो कंपनिया है प्राइवेट इंशोरेंस कंपनिया हम दो हमारे दो वाली कंपनिया जो है उन्होंने उत्तर प्रदेश में धाई हजार करोड रुपय का मुनाफ़ा कमाया फसल बीमा के नाम पे किसान से धाई हजार करोड रुपया इन्होंने लुटा है तो ये फरेब करते हैं योगी नहीं फरेबी है योगी नहीं योगी नहीं और बस अब आखरी बात ये अंगूठा अपना देख लिए भाई इस सरकार ने किसानों को जाती और धरम के नाम पे बांट के इन्हें तोड़ने की कोशिश की अंग्रेजों ने जिस तरह फूट डालो राज करो की नीती की वही काम इस योगी सरकार ने किया है जाती की बात तो आप पूछो मत उत्तर प्रदेश में इस से बड़ी जाती वादी सरकार ना आई देश के इतिहास में पहली बार मंत्री मंडल में हर मंत्री की जाती गिनाई गई और धरम ये वही मुझफर नगर है जहां हिंदू मुसल्मान में दंगा करवा के हिंदू मुसल्मान में खून की आंधी करके खून की नदी बहा के इन लोगों ने राजनीती की थी जो घर में आग लगा के अपनी रोटी से के वो घर का दोस्त है के दुश्मन ये देश द्रोही है ये योगी नहीं देश द्रोही है भारत मां के दो लाल हिंदू और मुसल्मान में जो जगड़ा करवाए वो भारत मां का बेटा नहीं हो सकता ये देशद्रोही है और आज मिलके मुझफर नगर में हम कहते हैं तुम तोड़ोगे हम जोड़ेंगे